हलो दोस्तों मैं रवी सैनी आप सभी का फिर से उसागत करता हूं अपने येट्यूब चैनल लेटेज जोब इन्फो में दोस्तों चुडियो में हम बात करें मिनिस्ट्री आफ डिफेंस एम ओडी की जिन्होंने ग्रूप सी के लिए अविदन जारी किया जिसमें फाइर इंजिन ड्राइवर फाइर मैन और मजदूर के पदोबर बरती होनी है लाइश डेट जो है वो तीस दिन के अंदर आपको इस अविदन करना है पब्लिश डेट जो रहा नोटिफिकेशन की है उससे मेंस की 28 पास 2019 से पहले पहले आप इसमा विदन जो है वो कर सकते हैं क्वालिफिकेशन की बात करें तो उसमें 10 पास आपने कोई एक्जाम दिया हुआ है कि किसी भी एक नाइस बोड़ से तो आप इसमा विदन कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का आप अंतर देख और सलेबस जा रही होते हैं हम आपको वीडियो के मादर्म से स्टेब बाई स्टेब गाइड करते हैं तो चले दोस्तों शुरू करते हैं यह जो पोस्ट है मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस रिक्रूट्मैंट 2019 आप हमारी जो वेब साइट है latestjobs.info.in वहां से भी जाके चेक कर करें तो इसके अंदर fire engine driver की जो पोस्ट है वो तीन है fireman की 9 मजदूर की 4 और total इसमें 16 पोस्ट हैगी 16 qualification 10th class आपने यह equivalent आपने examination दिया हुआ है तो आपके पास 3 year experience of driving heavy license आपके आपके पास driving license है heavy तो आप इसमें आविजन कर सकते हैं जो driver की पोस्ट है ऐसे ही आपर देख सक क toca को सकते हैं fireman की जो पोस्ट है उस्के लिए 10th pass आपने किया हुआ है तो आप इसमें न कर सकते हैं साथ में कुछ अलग सही one qualification तो यहां से check कर सकते हैं मुझदूर की पोस्ट के लिए आपके पास भी 10th pass आपने किया हुआ है तो भी आपेसिया माविजन कर सकते मुझटू पांच साल अपरेज में और पीएस कंडिडेट के लिए केटेगरी वाइज आप यहां से चेक कर सकते हैं सेलेक्शन प्रोसाइस जो रहेगा उसके अंदर आपका सबसे पहले प्रैक्टिकल ट्रेट टेस्ट रहेगा फिजीकल टेस्ट और रिटेन एग्जामिनेशन रहेगा रिटेन एग्जामिनिशन दो यही कंड के लिंग और यहां से नोटिफिकेशन वो आप यहां से डाउन्ट कर सकते हैं। तो यह इनका नोटिफिकेशन आया है दोस्तो जिसमें इस वकैंसी की भर्तीगी पूरी जानकरी दी हुई है तो आप आफ जरन करने से पहले इस नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से रीड करें तो इसका जो नोटिफिकेशन डेट आई है दोस्तों वह मैं आपको बता देता हूं किस डेट से यह नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो इसके 30 दिन आगे तक आप इसमें आविदन कर सकते हैं तो आप इस डेट का द्यार नखें तो बात करते हैं आविदन करने के लिए जो फोर्म है वह आपकी यहां पर क्लिक करके आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं इनका जो फोर्म है तो यहां पर आपको इस फोर्म को और इनके जो official address है postal address जो कि हमने यहां पर दिया हुआ है। इस official address को आप नोट करके इस पर आपको अपने जो अविदान ने फिल करके बैजना होगा official site के लिए नीचे link के दिया हुआ है इस link में klik करके आप इनके official site जो है mod.gov.in वहाँ पर भी जाके आप यह information जो है वो ले सकते हैं तो यहाँ पर यह जो Ministry of Defense की जो site है वो यहाँ पर open हो जाती है दोस्तों तो यहाँ पर भी आप information ले सकते हैं है तो दोस्तों हमारे दोर बता ही कि जानकर आप ऑप कैसे लगी आप एमें वीडियो की के वेंड बोक्स में कमेंट करना और इस वीडियो को like और share करना नहीं भूले मिलतेर हैं नएव वीडियो के साथ तब तक के लिए bye bye दोस्तों